अध्याए नो परम घुईये ग्यान मतलब रहस्यमे ग्यान या गुप्त ग्यान शिरिभगवार ने किया हे अर्जुन क्योंकि तुम मुझसे कदी इर्षा जलन नहीं कर दे इस खात्रों में तनू इस परम गुप्त ग्यान तथा अनुभुती बतलाऊंगा जिसनू जानकर तुम संसारेच सारे कलेशा कुलों मुक्त ओजासो यह ग्यान सब विद्याओंदार आजाए जो सारे रहस्यों च सबसे पहले छिपाने योगे ये परम शुद्धे और क्योंकि ये आत्मा नू दिखाई पढ़ने वाला अनुभुती कराने वाला वे इस खात्रों ये धरम दा सिद्धान ते ये अविनाशिये और अत्यांत सुख पूर्वक संपन किया जान ते हे परन तप जो लोग भक्ती च शर्दा नी रखते वे मुन्नू प्राप नहीं करस पाते इस खात्रों वे इस भोतिक जगते च जनम मिर्त्यू दे मार्ग रस्ते दे वापस आऊंदे रहनें ये संपूर्ण जगत मेरे अपरकट रूप द्वारा सब जगा फैले है सारे जीव मुझ में है किन्तु में उनमें नहीं है ता भी मेरे द्वारा उत्पन सारी वस्तु में मेरे च इस्तित नहीं रहें ज़रा मेरे योग एश्वरे नू देखो अगर में सारे जीवा दा पालक भरतावा और सरवर्त्र आर जगा फैले हावा लेकिन में इस विराट परकट दा अंश नहीं है क्योंकि में सिष्टी दा कारण स्वरूपा जिस वंगण आर जगा भेंदी पैये शक्तिशाली वायू अमेशा आस्माने च्रैंदिये ओंजी परकार सारे उत्पन प्राणी नू मुझ में इस्तित जानू एक उन्ती पुत्र कल्प युग दा अंत होने ते सारे प्राणी मेरी परकतीच परवेश करदेन और अन्य युग आरम होने ते में उन्हें आप्णी शक्ति नाल दुभारा उत्पन करनावा संपून विराट जगत मेरे अधीने आश्रेते ये मेरी इच्छा नाल दुभारा दुभारा आपे प्रकट ओंदें रेंदें और मेरी इच्छा नाल अंतेच नाश्ट ओजांदें हे धनन्जे ये सारे कार्म मुनू नई बान सकदें में जिजा चित आटगियोवे दी भाती इन सारे भोतिक कर्मा नू अमेशा आशक्ती रहित नाल रहनावा हे कुंति पुत्र ये भोतिक प्रकति मेरी शक्तियां चो एके और मेरी अधक्ष्ट्याच कारे कर दियान जिस नाल सारे चार प्राणी जो खाना खान दें जो चल दें तथा आचर प्राणी जो जाड़न जो चल दें नहीं उत्पन ओंदें इस नाल शार्ष्णेच ये जगत बारं बार रच्चया जान दें और विनस्ट ओंदा रहन दें जद्धन में मनुष्य रूपेच अवतरित ओना माता मूर्ख मेरा उपहास हसी करतें वे मुझ परमेश्वर दे देव्य स्वभावनू नू नी जान दें जो लोग इस परकार मोह गरस्थ ओंदें वे असुरी तथा नास्तिक विचारों दे खात्रों अकर्शिक तरेंदें इस मोह गरस्थ अवस्ता में उन्हादी मुक्ती आश्रा उन्हादी सकाम कर्म तथा ज्ञान दा नियमित अध्यान सभी निश्वल ओंदें हे पार्त मोह मुक्त महात्म जन देवी प्रकती दे संग्रक्षणेच हे फाज़त रहन दें वे पूर्ट्या भक्तीच नीन मगन लीन रहन दें त्योंकि वे मुझे आदी तथा अविनाशी भगवान दे रूपेच जान दें ये महात्मा मेरी महिमादा हमेशा कीर्टन करते हुए पक्के संकर्ट नाल कोशिर करते हुए मनु नमस्कार करते हुए भक्ती भाव नाल हमेशा मेरा पूजा करतें अन्य लोग जो ज्यान दे अनुशीलन दुबारा दुबारा अभ्यास दुबारा यग्ये में लगे रहन दें वे भगवान दी पूजा उना दे अदुवे बेजोड रूपेच कई तरा दे रूपोच था विश्व रूपेच कर दें किन्तु में ही करमकांड में ही यग्ये पित्रों नुदिया जाने वाला तरपण ओशदी दिव्वे ध्वनी मंतर घी अगनी तथा आहुती वां में इस भ्रमान दा पिता माता आश्रे तथा पिता मा आवां में जो जाने योग्ये शुद्धी करता था ओमकार वां में रिगवेद सामवेद तथा यजुरवेद भी आवां में ही लक्षिये पालन करता स्वामी साक्षी धाम शणन स्थली तथा अत्यंत पिरिये मित्र हुआ में शिष्टी तथा परले सार्यांद आधार आश्रे तथा अविनाशी बीज भी आवां हे अर्जुन में ही ताप गर्मी परदान करनावा और वर्षानू रोकना था लउणावा आवां में ही अमरत्व और सक्षात मिर्त्य धी हैवां आत्मा था परदात सत्य ता असत्य दोनों मेरे ची हैवन जो वेदा धा अध्यान कर दें, था सोम्रस धा पान कर दें, वे स्वर्ग दी प्रापती दी भोज पढ़ाई करते हुए अब परत्यक शुरूव्पे च मेरी पुझा कर दें वे पाप करमा ना शुधोकर इंदर दे पवित्र स्वर्गिक धाम में जर्म लेंदें जित्थे वे देवता दा सा आनन्द भोगतेन इस परकार जब वे अराधक भाकत विस्त्रित स्वार्गिक इंद्रे सुख नू भोग लेंदे और उस दे पुन्य कर्मों दे फल कमजोर हो जानदेन ता वे इस मिर्तिलों केच दुबारा लोटानदेन इस परकार जो तीनों वे दानदे से दानतों में पका रहकर इंद्रे सुख दी खोच करदे रहन देन उन्हानू जर्म मिर्तियों दा चक्र ही मिल पांदेन जो लोग अनन्य भाव एक मात्र नाल मेरे दिव्य सुरूप दा त्यान करते हुए अमेशा मेरी पूजा करदेन उन्हादी जो आवशक्ता है जरूरत वंडियान उन्हे में पूरा करणा हुए और जो कुछ उन्हादे पास है उन्हादी दख्शा करणा हुए हे कुंति पुत्र जो लोग अन्य देवताओं दे पागतों और उन्हादी शद्धा पूर्वक पूजा करदेन वे असलियोतेच वे भी मेरी ही पूजा करदेन किन्तु वे ये गलोत तरीके नाल करदेन मैं ही सारे यग्यों दा एक मातर भुकता था स्वामी वा इस खात्रों जो लोग मेरे असली दिवे सभाव नू नहीं पैचान पांदेन वे निच्चे गिर जान देन जो देवताओं दी पूजा करदेन वे देवताओं दे बीच जनम लेंदेन जो पितरा नू पूजदेन वे पितरा दे कोल जान देन जो भूत प्रेतों दी उपासना करदें वे उनी दे बीच जनम लेंदें और जो मेरी पुजा करदें वे मेरे साथ निवास करदें यदि कोई प्रेम तथा भक्ती दे नाल मनू पता गुल फाल तथा पाणी परदान करदे ता मैं उसनू सुईकार करना मा हे कुंति पुत्तर तुम जो कुछ करदें ओ जो कुछ खांदें ओ जो कुछ अरपित करदें या दान देंदें ओ और जो भी तपस्या करदें उसनू मुननू अरपित करते हुए करो इस तरह तुम करम दे बंदन पता इस दे भला और बुरा फलों नाल मुक्त ओ सकोगे इस सन्यास योगेच अपड़े चितनु इस्तिर करके तुम मुक्त ओकर मेरे पास आ सकसे में किसी दे नाल नाता दुएश शतुरता करना ना किसी दे नाल तरफदारी करना में सारे दे खात्रों बराबर वां किन्तु जो भी भक्ति पुर्वक मेरी सेवा कर दे वै मेरे मित्त तुरे वो मेरे चिस्तित रहन दे और में भी उजदा मित्त रहन यदि कोई बुरे से बुरा करम करदे किन्तु यदि वे भक्तिच रत लग्या रहन्दे ता उसनु साधू मनना चाहिदे क्योंकि वे आळे संकल्प नाल मजबूत अडिक रहन्दे वे तुरंथ धर्मात्मा बाण जान्दे और इस्थाई शान्तिनु प्राप होन्दे हे कुंति पुत्र निडर निर्भै ओकर घोशना करदो कि मेरा भक्त दा कदी विनाश नहीं होन्दा हे पार्थ जो लोग मेरी शर्ण गहन करदेन वे भले ही निम्न जन्मा इस्तरी वैश्य वैपारी तथा शूद्र शर्मिक क्यों नोवे वे परमधाम नुप्राप्त करदेन वात धरमात्मा भ्रामणों भक्तों तथा राज रिशियों दे खात्रों ता कैनाई के इस खात्रों इस शणिक दुख में संसारेच आ जानेते मेरी प्रेम भक्तीच अपने आपनू लगाओ आपने मननू मेरे नित्ते हमेशा चिंतनिश लगाओ मेरे भक्त बनो मननू नमसकार करो और मेरी पूजा करो इस परकार मुझ में पूंड तया लीन ओने पर तुम निश्चित रूप नाल मननू प्राप्त होंगे